हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय। आज की वीडियो हम लोग बात करेंगे Quick Sort की, जानेंगे Quick Sort क्या है, इसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वाली वीडियो मैंने मर्ज सॉर्ट के बारे में पढ़ा था, ठीक है, हमने मर्जिंग के बारे में जाना था। अब देखिए हम लोग जानेंगे Quick Sort के बारे में। जिस तरह से आपका merge sort divide and conquer technique पर वर्क करता है, उसी तरह से आपका Quick Sort भी डिवाइड एंड कॉन्कर टेक्निक पर वर्क करता है। मर्ज सॉर्ट में जो मेन पार्ट था वो था मर्जिंग का। Quick Sort में भी एक मेन पार्ट होता है जो कि कहलाता है पार्टीशन। अब देखिए पार्टीशन किस तरह से होता है ये समझते हैं। Example लेंगे, हमारे पास एक एरे है, ठीक है, इसमें कुछ वैल्यू ले लेता हूँ मैं आई की, आपकी जे की। जे की वैल्यू क्या होगी, पहली वैल्यू को, एलिमेंट को ये जे पॉइंट आउट करेगा और आई उससे एक कम को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। और यहाँ पर एक जो लास्ट वैल्यू होगी इसको हम एक्स ले लेंगे, ठीक हो गया। अब देखिए यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जो जे होगा वो क्या करेगा, आपकी जो एक्स वैल्यू है मतलब टेन है, इससे एक एक करके सबको कंपेयर करेगा और कंपेयर करके क्या करेगा, उसको स्विच करेगा। एक्चुअली हम Quick Sort में करते क्या हैं, जो लास्ट एलिमेंट होता है इसको एक ऐसी ऐसी पोजीशन पर लेके आएंगे जहां पर उसके लेफ्ट में जितनी भी वैल्यू होंगी वो उससे क्या होंगी, छोटी होंगी, और राइट में जितनी वैल्यू होंगी सब उससे बड़ी होंगी। तो ये पार्ट हम करना चाह रहे हैं, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, जो ये लेफ्ट वाला पार्ट होगा इसमें दोबारा से Quick Sort को कॉल कर देंगे। तो यहाँ पर हमें जो एलिमेंट मिलेंगे उसमें से फिर वही होगा, यहाँ पर जो लास्ट वाला एलिमेंट होगा इसको हम इसकी पोजीशन पर रखेंगे, ठीक है, जहाँ पर लेफ्ट में इससे छोटे और राइट में इससे बड़े होंगे। उसी तरह से राइट में भी ऐसे ही करेंगे, ठीक है। ये अपनी पोजीशन पर पहुंच गया जहां इसको पहुंचना था। अब क्या होगा, जो राइट वाला होगा इसमें हम लास्ट एलिमेंट को ले लेंगे, इसको फिर सही पोजीशन पे रखेंगे इसकी। अब ये सही पोजीशन पर आ जाएगा तो इसके राइट में इससे बड़े आएंगे और लेफ्ट में इससे छोटे आएंगे, ठीक है। फिर इसी तरह से फर्दर होगा, जो इसके लेफ्ट वाला पार्ट होगा, सर्कल के लेफ्ट वाला और सर्कल के लेफ्ट वाला, राइट वाला, ये दोनों में फिर से पार्टीशन लगेगा और जो लास्ट एलिमेंट होगा इसको हम लोग एक्स ले लेंगे, ठीक है। ये समझ में आया, इस कॉन्सेप्ट में हम लोग कर रहे हैं। इसमें भी अब देखिए हम डिवाइड कर रहे हैं, पूरा एरे था इसको डिवाइड किया दो पार्ट्स में, फिर से दो पार्ट्स में डिवाइड किया, फिर दो दो पार्ट में डिवाइड किया, ठीक है। तो ये आपका Quick Sort होता है। अब यहाँ पर इसको कॉपी कर लीजिएगा, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर दे रहा हूँ। अब देखिए किस तरह से कॉन्सेप्ट को लगाएंगे ये समझते हैं। मैंने क्या कहा आपसे, जे हम ले लेंगे पहले एलिमेंट को और एक्स ले लेंगे लास्ट वाले एलिमेंट को, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, जे को कंपेयर करेंगे टेन से, ठीक है। अगर जे अगर टेन से छोटा होता है, जे अगर टेन से छोटा होता है तो हम आई को इंक्रीमेंट करेंगे और स्वाइप कर देंगे। ये बात समझ में आई? क्या करेंगे, जैसी अगर जे, जे अगर आपका छोटा होता है टेन से तो इस केस में क्या करेंगे, आई को इंक्रीमेंट करेंगे और स्वाइप कर देंगे, ठीक हो गया, ठीक है। चलिए अब देखिए इसी में करके दिखाता हूँ मैं आपको। इसमें क्या हुआ देखिए, जो फाइव है वो किससे छोटा है, टेन से छोटा है, तो आई को इंक्रीमेंट किया, आई पहुंच गया यहाँ। अब आई और जे को स्वाइप कर देंगे, मतलब फाइव अपनी जगह पे यहीं पर रहेगा, ठीक है। फिर क्या होगा, जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, ठीक है। जे की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक चलेगी, आपकी वन से लेकर नाइन तक, ठीक है। एक एक करके कंपेयर करते हुए चलेगी। आई की वैल्यू यहाँ पर पहुँच चुकी है।
जे की वैल्यू फोर फोर टेन से कम है, हाँ कम है, तो यहाँ पर क्या होगा, आई की वैल्यू फिर से इंक्रीमेंट होगी और ये अपने आप में क्या हो जाएगा, स्वाइप हो जाएगा। तो फोर अपने आप से स्वाइप हो जाएगा, तो यहीं पर बना रहेगा, ठीक है। अभी एक और Example से आपको समझाऊंगा, अगर समझ में नहीं आएगा तो, ठीक है। फिर जे की वैल्यू फिर से इंक्रीमेंट हो जाएगी, जे पहुंच जाएगा यहाँ। अब जे की वैल्यू फिर से कंपेयर विद टेन से, थ्री आपका टेन से छोटा है, हाँ है, तो आई की वैल्यू फिर से इंक्रीमेंट हो जाएगी, तो आई की वैल्यू यहाँ पर इंक्रीमेंट हो गई और यहाँ पर क्या हुआ, थ्री क्या हुआ, अपने आप से ही स्वैप हो गया, तो थ्री की पोजीशन यही बनी रहेगी, ठीक है। फिर क्या हुआ, जे की वैल्यू पहुँच गई यहाँ। अब देखिए जे वैल्यू टेन से छोटा है, नहीं है, टेन से बड़ा है, कोई बात नहीं। फिर ठीक है, अब फिर से क्या होगा, जे की वैल्यू फिर से इंक्रीमेंट हो जाएगी, जे की वैल्यू फिर से इंक्रीमेंट हुई, जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हुई तो कहाँ पहुँच गई, ट्वेंटी फाइव में, ट्वेंटी फाइव टेन से छोटा है, नहीं है, तो जे की वैल्यू फिर इंक्रीमेंट हो जाएगी, जे की वैल्यू पहुँच गई यहाँ। अब जे की ट्वेंटी सिक्स टेन से छोटा है, नहीं है, तो जे की वैल्यू फिर इंक्रीमेंट हो जाएगी, जे पहुँच गया यहाँ। सेवन टेन से छोटा है, हाँ छोटा है, तो आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और स्वाइप कर देंगे, मतलब आई यहाँ पहुँच जाएगा यहाँ और इन दोनों में क्या हो जाएगी, स्वैपिंग हो जाएगी, ठीक है। तो ये सेवन पहुँच जाएगा यहाँ, ट्वेंटी वन पहुँच जाएगा यहाँ। इसको आप कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है, मैं इसी में एडिट कर दे रहा हूँ, ठीक है, तो इसमें कॉपी कर लीजिएगा वरना आपको टाइम, हमें टाइम लग जाएगा बार बार कॉपी करने में। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये पहुँच जाएगा सेवन इधर और ट्वेंटी वन पहुँच जाएगा आपका इधर। अब आई की वैल्यू यहाँ से चेंज हो गई और जे की वैल्यू भी इंक्रीमेंट हो जाएगी, जे की वैल्यू पहुँच गई एट में, जे की वैल्यू अब एट में पहुंच जाएगी तो हम लोग क्या करेंगे, फिर से चेक करेंगे टेन से छोटा है, हाँ छोटा है, तो आई की वैल्यू को फिर से इंक्रीमेंट करेंगे और स्वाइप कर देंगे जे और आई को, ठीक है। तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव किससे स्वाइप हो जाएगा, एट से स्वाइप हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव यहाँ पर आ जाएगा और एट यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, फिर से आपकी जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी और कंपेयर होगी, जे की वैल्यू पहुंच गई यहाँ पर, जे की वैल्यू जहाँ से यहाँ पहुंची, यहाँ से नाइन टेन से छोटा है, हाँ छोटा है, तो आई की वैल्यू को फिर से इंक्रीमेंट करेंगे और क्या कर देंगे, स्वाइप कर देंगे। आई की वैल्यू पहुंच गई यहाँ और जे की वैल्यू को स्वाइप कर देंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स की जगह पर आ जाएगा नाइन और यहाँ पर नाइन की जगह आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। ये समझ में आ गया, ठीक हो गया। फिर देखिए जैसे ही ये इसके एंड में पहुंच जाएगा, यहाँ तक पहुंच गया नाइन तक, फिर हम लोग क्या करेंगे, आई यहाँ पर पहुंचा होगा उससे एक इंक्रीमेंट बढ़ा के लास्ट वाली वैल्यू को उससे स्वाइप करा देंगे, ठीक है। मतलब एक्स को कहाँ पर करा देंगे, आई प्लस वन से स्वाइप करा देंगे, ठीक है। जब जे हमारा एंड में पहुंच जाएगा, मतलब नाइन्थ पोजीशन पर पहुंच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, एक्स की वैल्यू यहाँ से हट गई, अब एक्स की वैल्यू कहाँ पहुंच गई, एक्स पहुंच जाएगा यहाँ पर और ये ट्वेंटी वन पहुंच जाएगा यहाँ पर, ट्वेंटी वन पहुंच गया यहाँ पर और यहाँ पर पहुंच गया आपका टेन, ठीक है। अब देखिए अब इसमें पार्टीशन हो जाएगा, पार्टीशन देखिए कैसा होगा, कितनी वैल्यू है यहाँ पर, फाइव फोर थ्री सेवन एट और नाइन, ठीक है। टेन वाला नहीं होगा, ठीक है, टेन से इधर को एक एरे बनेगा, टेन से इधर को एक एरे बनेगा। दूसरा क्या बनेगा, पच्चीस छब्बीस और इक्कीस, एक एरे इसका बनेगा, ठीक हो गया।
ये बना। अब इसमें भी वही चीज़ होगी, ठीक है, आपका ये नाइन क्या हो जाएगा, एक्स बन जाएगा, ठीक है, आई बन जाएगा यहाँ पर, जे आ जाएगा यहाँ पर, इसी में भी आपका एक्स क्या बन जाएगा, ट्वेंटी वन बन जाएगा, आई बन जाएगा यहाँ पर और जे बन जाएगा यहाँ पर। अब ये मत सोचिएगा कि आपका कंप्यूटर में ये एरे और ये एरे एक साथ एक साथ सॉल्व होंगे, नहीं नहीं, पहले ये वाला सॉल्व होगा फिर ये वाला सॉल्व होगा, ठीक है। मतलब इसके जब तक सब डिवाइड होते रहेंगे, जब तक सब डिवाइड सारे कंप्लीट नहीं हो जाएंगे तब तक यही वाला चलेगा। मतलब इसमें भी फर्दर डिवाइड होगा ना ये दो पार्ट्स में, फिर वो दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, जब तक वो पूरा शॉर्ट नहीं हो जाएगा तब इस वाले पार्ट में आएगा, फिर इसके जितने बारे शॉर्ट हो जाएंगे तब पूरा सॉर्ट होगा, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि मैं एक साथ लिख रहा हूँ तो यहाँ पर कंप्यूटर में भी कॉन्करेंट एक साथ आपका सॉल्व होंगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब क्या करना है, फिर से वही चलेगा, जे का लूप, जे का जे क्या करेगा, कंपेयर करेगा पहले नाइन से, ठीक है, नाइन से कंपेयर किया, इससे बड़ा है छोटा है, हाँ छोटा है, तो क्या होगा, आई की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, आई पहुंच जाएगा यहाँ पर और स्वाइप हो जाएगा अपने आप से ही, तो कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर जे पहुंच जाएगा यहाँ पर, ठीक है, जे फिर से नाइन से छोटा है, हाँ छोटा है, फिर क्या होगा, यहाँ पर आई की इंक्रीमेंट हो जाएगी और यहाँ पर स्वाइप हो जाएगा, ठीक है। अब इस केस में देखिए हर बार ऐसी होगा क्योंकि हर कोई वैल्यू नाइन से छोटी ही है, फिर से जे यहाँ पहुंच जाएगा, ये नाइन से छोटा होगा और आई से इंक्रीमेंट हो जाएगा, तो यहाँ पर भी जे, फिर यहाँ पर आई, यहाँ पर भी जे, फिर यहाँ पर आई, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये आपकी जो कंडीशन बन रही है जिसमें आपका जो एक्स वाला होता है अपने हर किसी वैल्यू से बड़ा होता है, इस केस में आपका कोई स्वैपिंग नहीं होती है, लेकिन चेक हर बार होगा, ठीक है, और आई और जे की वैल्यू इंक्रीमेंट होती रहेगी, ठीक हो गया। अब इस केस में क्या हुआ देखिए, इस केस में यहाँ पर जे भी यहाँ पहुँच गया, आई भी यहीं पहुँच गया, ठीक है। अब देखिए जे की वैल्यू जहाँ पर जहाँ तक जे को चलना था चल चुका है जे, ठीक है। अब उसके बाद क्या होना चाहिए, अब देखिए जे छोटा है नाइन से और जे कंप्लीट भी हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर एक्स से एक वैल्यू पहले तक यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है जे, जितने बार जे को चलना था चल चुका है जे। अब क्या होगा, आई की वैल्यू एक इंक्रीमेंट होगी और क्या बोलते हैं एक्स से एक्सचेंज हो जाएगी, मतलब नाइन वाला नाइन से ही एक्सचेंज हो जाएगा, नाइन यहाँ पर आ जाएगा, तो एक पार्टीशन आपका इस तरह से बनेगा। फिर वही हो जाएगा देखिए फाइव फोर थ्री सेवन और एक एरे बन जाएगा एट, ठीक है, ठीक है। तो इस केस में देखिए फिर से वही चीज़ होगी, आई और जे फिर से कंपेयर होंगे और फिर से एट का पार्टीशन बनेगा, तो यहाँ पर ऐसे बन जाएगा फिर से, ठीक है। एक बनेगा फाइव, एक बनेगा फोर, एक बनेगा थ्री, एक बनेगा सेवन। इस केस में भी ऐसे ही होगा। फिर यहाँ पर एक पार्टीशन होगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, फाइव का, फाइव का, फोर का और थ्री का। इसमें थोड़ा कंडीशन अलग हो सकती है, लेकिन इस केस में और इस केस में सेम केस यही वाला चलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर लेता हूँ, इसमें भी देखिए क्या होगा, एक बार जे पहले कंपेयर होगा ट्वेंटी वन से छोटा है नहीं है, तो जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, जे पहुंच जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अभी तक आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से काम कर रहा है। फिर क्या होगा, ट्वेंटी सिक्स जे आई से छोटा है नहीं है, तो इस केस में क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या है, ट्वेंटी वन किससे रिप्लेस हो जाएगा, आई प्लस वन से, मतलब यहाँ पर ये हो जाएगा इस तरह से पार्टीशन, ये इस तरह से हो जाएगा। ट्वेंटी वन यहाँ पहुँच गया, ट्वेंटी फाइव आ गया यहाँ और ट्वेंटी सिक्स आ गया यहाँ। अब पार्टीशन कहाँ से हो जाएगा, ट्वेंटी वन से लेफ्ट में अलग होता है, राइट में अलग होता है, लेफ्ट में कुछ है ही नहीं तो होगा ही नहीं पार्टीशन, और ट्वेंटी सिक्स में यहाँ पर राइट हो जाएगा, तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स ये पार्टीशन हो जाएगा आपका इस तरीके से। तो इस तरह से आपका पार्टीशन हो रहा है। इसके एल्गोरिदम हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। अभी आपको समझ में आएगा किस तरह से कर रहे हैं।
पार्टीशन में सबसे पहले क्या होगा, अपना एरे भेज देंगे, पी की वैल्यू भेज देंगे, मतलब स्टार्टिंग वैल्यू, क्यू हमारी एंडिंग वैल्यू है, ठीक है। और क्या करेंगे, यहाँ पर एक एक्स ले लेंगे, जहाँ पर क्या होगा, एंडिंग वैल्यू की वैल्यू सेव हो जाएगी, मतलब ए के क्यू की वैल्यू सेव हो जाएगी। उसके बाद क्या करना है, एक वेरिएबल लेंगे आई, जो कि क्या होगा, पी से ए कम होगा, पी वाली जो पोजीशन है उससे एक कम होगा, ठीक है। और एक फॉर का लूप लगाऊंगा मैं, कहाँ तक, जे के लिए, जे की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक चल रही है, जो आपका पी है वहाँ से चल रही है, कहाँ तक चल रही है, क्यू माइनस वन तक, ठीक है। याद है ना आपको, यहाँ पर देखिए क्यू जो था, ठीक है, टेंथ पोजीशन, उससे एक कम तक चल रही थी ना, नाइन तक चल रही थी, तो वही हम कर रहे हैं यहाँ पर नाइन तक चला रहे हैं। और उसमें करना क्या है, सबसे पहले सबसे पहले ये चेक करना है कि जो ए के जे की वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, लेस देन इक्वल टू होनी चाहिए एक्स के, मतलब लास्ट वाली वैल्यू के कंपेयर कर रहे थे ना, जे वाली वैल्यू को एक्स से कंपेयर कर रहे थे, वही चीज़ कंपेयर करें। अगर कंपेयर करने में कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हम लोग क्या करेंगे, आई की वैल्यू को कर रहे थे इंक्रीमेंट और फिर एक्सचेंज करा दे रहे थे, स्वाइप करा रहे थे, ठीक है। तो स्वाइप करा देंगे क्या, ए के आई को, क्योंकि आई की वैल्यू अब इंक्रीमेंट हो चुकी है, विथ ए के जे के साथ स्वाइप करा देंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये कब तक चलेगा, क्यू माइनस वन तक चलेगा, और जब तक कंडीशन होती रहेगी स्वाइप होते रहेगा। और जब ये कंडीशन पूरी हो जाएगी, मतलब हमारा जब जे यहाँ पर पहुँच जा रहा था आखिरी में, यहाँ पर नाइन्थ पोजीशन पर, उसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे, एक्स को किससे चेंज करा दे रहे थे, आई प्लस वन से, तो वही चीज़ कराएंगे, एक्स को वाई प्लस वन से, आई प्लस वन से एक्सचेंज करा देंगे। तो स्वाइप करा देंगे ए को आई प्लस वन से विथ ए एक्स से एक्सचेंज करा देंगे, और सिंपली क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे आई प्लस वन, ठीक है। आई प्लस वन रिटर्न क्यों कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आई प्लस वन की वैल्यू कहीं जाके सेव होगी, ठीक है, रिटर्न होके। अब देखिए जो वहाँ पर Quick Sort है, इसका भी कोड मैं आपको लिखा देता हूँ। Quick Sort में होता क्या देखिए, पार्टीशन आपको समझ में आ गया ना। अब देखिए Quick Sort में होगा क्या, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, Quick Sort में कुछ वैल्यू पास करेंगे। सबसे सबसे पहले एरे पास करा, ठीक है, पी की वैल्यू पास करी, क्यू की वैल्यू पास करी, ठीक है। और फिर हम लोग क्या करेंगे, कंडीशन चेक कराएंगे, if P is less than Q, ठीक है, पी की वैल्यू जब तक लेस देन होती है क्यू से, क्योंकि देखिए अभी ऐसे फर्दर डिवाइड होते रहेगा, कब तक रुकेगा, मान लीजिए 25 हमारा फिर डिवाइड होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 26 मान लीजिए हमने हमारी सही पोजीशन पे, तो 25 यहाँ पर आ गया ना 25, तो यहाँ पर पी भी यही है क्यू भी यही है, तो पी और क्यू इक्वल है, तो यहाँ पर ये कंडीशन फॉल्स होना चाहिए, इसके बाद और पार्टीशन नहीं होना चाहिए, मतलब ये आखिरी नोड पहुंच गया। इसी तरह से 26 भी होगा, 26 का पी भी यही होगा क्यू भी यही होगा, तो यहाँ पर हम लोग पी और क्यू को जैसे इक्वल हो जाएंगे, मतलब जब तक पी लेस देन होगा क्यू से तभी तक हम चलाएंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए पी क्या है और जो क्यू होगा वो लेस देन है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, पी और क्यू लेस देन है 25 26 वाले केस में। अगर इसको जीरो पोजीशन माने, इसको वन माने तो पी जीरो है और क्यू वन है, तो यहाँ पर देखिए जैसे इक्वल हो जाएंगे तो हमारी कंडीशन काम नहीं करेगी, उसको हम पार्टीशन फिर नहीं करेंगे। ठीक है, और फिर कंपेयर कराने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि सिंगल जो एलिमेंट होगा वो तो अपने आप में सॉर्टेड होगा। ठीक है, तो इस केस में हम लोग क्या कर रहे हैं, चेक कराएंगे पहले कंडीशन कि पी आपका छोटा है या नहीं है। अगर छोटा होता है क्यू से तो उस केस में हमें क्या करना है, सबसे पहले पार्टीशन को कॉल करना है। मर्ज सॉर्ट में पहले क्या हो रही थी, मर्ज सॉर्ट कॉल हो रहा था, फिर मर्जिंग कॉल हो रही थी। अब हमारा यहाँ पर क्या होगा, पहले पार्टीशन कॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर पार्टीशन को कॉल कर लेंगे, जिसमें हमने पास किया ए, पी और क्यू, जो कि अभी लिखा है ऊपर। ठीक है, और जो ये रिटर्न करा था आई प्लस वन, इसको हम लोग कहाँ सेव कराएंगे, आर में। एक वेरिएबल लिया मैंने आर, उसमें सेव करा रहे हैं। अब क्यों करा रहे हैं उसमें सेव, क्योंकि फिर मुझे वो चाहिए ना, Quick Sort में मुझे उसको भेजना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर आई की वैल्यू अगर आप देखें तो इस केस में आई कहाँ पहुँच गया, यहाँ पहुँच गया था ये इधर, क्योंकि यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, जैसे हमारा जे एंड में पहुँच जाता है हम एक्स को आई प्लस वन से रिप्लेस करते हैं। ठीक है, तो आई पहुंच जाएगा आपका यहाँ इस पोजीशन में। इस इस केस में क्या हो रहा था, नाइन नाइन वाले से ही रिप्लेस हो रहा था। ठीक है, तो इसके बाद हम लोग पार्टीशन कर रहे थे ना, एक नया एरे बना रहे थे जो कि आई से जितनी भी वैल्यू कम होंगी उसका एक एरे बन जाएगा। तो यहाँ पर भी वही चीज़ करेंगे, Quick Sort कॉल कर देंगे, किस पे, ए पी, स्टार्टिंग वैल्यू तो सेम रहेगी, क्या चेंज हो जाएगा, आर माइनस वन, क्योंकि आर इसने रिटर्न किया इसके कम माइनस वन से। मतलब अगर यहाँ पर देखिए, अगर इसके पोजीशन मान लूँ zero one two three four और फाइव, आई की वैल्यू फाइव है, तो यहाँ पर एक फोर का एरे चाहिए ना मेरे को, ए फोर का एरे, जहाँ पर हमारा क्या हो, पी ये हो, स्टार्टिंग वैल्यू जीरो जीरो ही थी। ठीक है, और क्यू क्या हो, क्यू क्या हो, ऐसा एरे चाहिए मेरे को, तो वही एरे यहाँ पर बनवा रहा हूँ मैं। ठीक है, A P R minus one से। ठीक है, अब देखिए एक और बार Quick Sort होगा, क्योंकि जो राइट हैंड साइड वाला होगा उसके लिए भी Quick Sort कॉल होगा, तो उसके लिए Quick Sort कॉल कर देंगे। उसमें सबसे पहले एरे पास हो जाएगा, और क्या पास हो जाएगा, आर प्लस वन, जहाँ पर आर बना है, ठीक है, आर ये बना है इसके राइट हैंड साइड में। जैसे हमारे केस में यहाँ पर क्या हो रहा था, हमारा कहाँ बनना था आर, हमारा जो आर बनना था वो ये था, ये आर था ना, ये इससे पहले वाला एक एरे बन गया और इसके बाद वाला आर प्लस वन मतलब ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी वन का एक एरे बन गया, तो इसका भी एक एरे बना, तो यहाँ पर इसका बना रहे हैं, इसलिए हम लोग आर प्लस वन पास कर रहे हैं, जो कि पी की वैल्यू बन जाएगी स्टार्टिंग एड्रेस, ये यहाँ पर पी को रिप्रेजेंट करेगा इधर, और क्यू क्या बनेगा, क्यू तो क्यू ही बनेगा। तो ये आपका Quick Sort था जिसमें पार्टीशन कॉल हुआ, ठीक है, और पार्टीशन हमने यहाँ पर बता दिया आपको। अब नेक्स्ट वीडियो हम लोग क्या करेंगे, इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करेंगे। यहाँ पर मैं छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, हमारा एक दूसरा चैनल भी है CS Geeks two point O, जहाँ पर हम आपके गेट के रिलेटेड सब्जेक्ट जो सी एस सी में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर आपको सी एस सी के सब्जेक्ट्स पढ़ने में इंटरेस्ट है, जैसे डाटा स्ट्रक्चर हो गया, Algorithm हो गया, सी हो गया, डाटाबेस हो गया, ठीक है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, वहाँ पर डिटेल में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं। और साथ ही साथ हम लोग आपके वहाँ पर गेट के क्वेश्चन भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, ताकि आपको और डिटेल में अच्छे से आपकी तैयारी हो सके और इंटरव्यू के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको आई बटन पे भी फ्लैश हो रहा होगा, उस पर जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.